नमस्कार, आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ पवन उप्रेती। Satya Hindi डॉट कॉम में आज हम बात करेंगे दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के एक बयान की। दिल्ली में विधानसभा के चुनाव नजदीक है और ऐसे में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के दो बयानों ने उनकी मुश्किलें बढ़ा दी हैं। इन बयानों ने दिल्ली की राजनीति का पारा बढ़ा दिया है। उनके इन बयानों के बाद ये माना जा रहा है कि उनकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। बीजेपी ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के बयान पर तीखी प्रतिक्रिया दी है और राजनीति में कौन सी बात किस हद तक कितनी दूर चली जाए कहा नहीं जा सकता। लेकिन सबसे पहले हम सुनते हैं कि आखिर अरविंद केजरीवाल ने क्या बयान दिया। अरविंद केजरीवाल ने रविवार को दिल्ली में ही एक कार्यक्रम में कहा कि दिल्ली में बाहर से भी लोग इलाज करवाने के लिए आ रहे हैं। बिहार से एक आदमी 500 रुपये की टिकट लेता है, दिल्ली में आता है और अस्पताल में 5 लाख रुपए का ऑपरेशन फ्री में करवाकर वापस चला जाता है। हालांकि केजरीवाल ने यह भी कहा कि इससे खुशी होती है कि अपने ही देश के लोग हैं और बढ़िया बात है और सभी का इलाज होना चाहिए, लेकिन दिल्ली की भी अपनी कैपेसिटी है और दिल्ली पूरे देश के लोगों का कैसे इलाज करेगी, इसके लिए ज़रूरी है कि पूरे देश की व्यवस्था सुधरे। लेकिन बात अरविंद केजरीवाल के मुंह से निकल चुकी थी और जैसे ही ये बात सोशल मीडिया पर आई, इसे भारतीय जनता पार्टी ने लपक लिया। ठीक उसी तरह लप, लपका जिस तरह बीजेपी ने अरविंद केजरीवाल का पिछला एनआरसी वाला बयान लपका था। केजरीवाल का बयान सोशल मीडिया पर तैरते ही, टीवी चैनलों पर आते ही दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष मनोज तिवारी ने इस पर कड़ी प्रतिक्रिया दी। मनोज तिवारी ने अपने बयान में क्या कहा ये मैं आपको बताता हूं। मनोज तिवारी ने कहा कि केजरीवाल मुझसे व्यक्तिगत दुश्मनी निकाल रहे हैं, हम लोग राजनीतिक शत्रु हैं और वह मुझसे व्यक्तिगत शत्रुता बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि इसकी सजा अगर केजरीवाल दूसरे प्रांत को लोगों को दे रहे हैं तो ये उनकी बौखलाहट को दिखाता है और ऐसा इसलिए है क्योंकि उन्हें अपनी हार नजर आ रही है। तिवारी ने यह भी कहा कि दूसरे राज्यों के लोगों के प्रति जो घृणा का भाव अरविंद केजरीवाल का है, उसका दिल्ली के लोग चुन चुन कर बदला लेंगे। अब जब तिवारी ने यह बयान दे दिया तो उसके बाद खबरों के मुताबिक जनता दल यूनाइटेड का भी ऐसा ही कुछ बयान आया। आपको बता दें कि दिल्ली में उत्तर प्रदेश और बिहार के लोग यहाँ की सियासत में बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं और बीजेपी के जो अध्यक्ष हैं दिल्ली बीजेपी के मनोज तिवारी, वो खुद पूर्वांचल समाज से आते हैं, बिहार से आते हैं। ऐसे में उन्होंने इस बयान को तेजी से लपका और सोशल मीडिया पर जो एक थोड़ी देर में कैंपेन चला उससे ये मैसेज गया कि अरविंद केजरीवाल उत्तर अरविंद केजरीवाल का ये बयान उत्तर प्रदेश और बिहार के लोगों के खिलाफ है।
अब जब विधानसभा के चुनाव बेहद नज़दीक हों, ऐसे में इस बयान से सियासी नुकसान होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। अभी मैं आपको अरविंद केजरीवाल का कुछ दिनों पहले दिया गया एक बयान उसके बारे में भी बताता हूं। अरविंद केजरीवाल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में थे। जैसे ही वो प्रेस कॉन्फ्रेंस से निकले तो कुछ पत्रकारों ने उनसे कहा कि बीजेपी के नेता दिल्ली में भी एनआरसी को लागू करने की मांग कर रहे हैं। इस पर केजरीवाल ने अचानक कह दिया कि अगर दिल्ली में एनआरसी को लागू किया गया तो सबसे पहले मनोज तिवारी को दिल्ली छोड़नी होगी। इस पर भी मनोज तिवारी ने इस बयान को लपका था और मनोज तिवारी ने कहा था कि उनका ये बयान ठीक नहीं है। अब एनआरसी का बयान पहली बात, और दूसरा ये वाला जो बयान है अरविंद केजरीवाल का, इसे लेकर दिल्ली की सियासत गर्म हो चुकी है, क्योंकि दिल्ली की राजनीति में जैसा मैंने कहा कि पूर्वांचल और बिहार के लोगों का बहुत विशेष योगदान है और एक बहुत बड़ी भूमिका है। 2015 के विधानसभा चुनाव में Aam aadmi party को जो प्रचंड जीत मिली थी, उसमें माना गया था कि उत्तर प्रदेश और बिहार के विशेषकर पूर्वांचल के लोगों का एक बहुत की एक बहुत बड़ी भूमिका Aam aadmi party की जीत में थी। मनोज तिवारी खुद पूर्वांचल समुदाय से आते हैं, ऐसे में उनके केजरीवाल के इस बयान को मनोज तिवारी ने बहुत जल्दी लपका और इसका सियासी इस्तेमाल भी कहीं ना कहीं होता दिखाई दिया। और जब एनआरसी पर केजरीवाल का बयान आया था, उसके बाद Aam aadmi party ने डैमेज कंट्रोल करते हुए जल्द एक ही दिन में कह, कहा जाना चाहिए कि अपने पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह को दिल्ली का प्रभारी बना दिया था। ये माना गया था कि ऐसा Aam aadmi party ने इसलिए किया कि उसे ये लग गया था कि केजरीवाल के बयान का दिल्ली में बीजेपी इस्तेमाल कर सकती है और इससे पार्टी को सियासी नुकसान हो सकता है। अब जब केजरीवाल के एक के बाद एक दो बयान सामने आ चुके हैं जिसका सियासी नुकसान होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता, ऐसे में देखना होगा कि विधानसभा चुनाव में जब अब पांच महीने का वक्त शेष है, ऐसे में Aam aadmi party किस तरह डैमेज कंट्रोल करती है और बीजेपी और जो विपक्षी दल हैं वो इस मुद्दे को किस तरह भुनाते हैं। Satya Hindi डॉट कॉम में आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही तमाम मुद्दों पर हम आगे भी आपसे बातचीत करते रहेंगे, लेकिन एक अपील अंत में आपसे जरूर करना चाहूंगा कि आप सत्य हिंदी के फेसबुक पेज को लाइक करें, ट्विटर पर हमें फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
सत्य हिंदी के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।